Welcome, good morning all dear student. If you are new to this channel then subscribe and press the bell icon. इस वीडियो में हम देखेंगे gyansetu sugam अधिगम कार्यक्रम कार्यपुस्तिका हिंदी। पेज आपके पास दिखाई दे रहा है पेज 29 का अध्ययन करेंगे। तो अच्छी तरह से देखें, आप भी अपना वर्कबुक खोलें और ध्यान से पहले समझिए कि आखिर कैसे किस तरह से सॉल्यूशन को किया जाएगा। तो आप देख रहे हैं आपके पास यहाँ दिया जाएगा चित्र के साथ दी गई कविता को पढ़कर उसमें दी गई घटनाओं को क्रमबद्ध रूप में लिखें। यहाँ पर जो कुछ लिखा हुआ है इसे आपको पढ़ना है अच्छी तरह से और इसे पढ़कर आप एक कविता को बनाना है कि कैसे ही इसमें हम कविता के साथ लिखेंगे। तो ये देखिए आपके साथ दिखाई दे रहा है, डाल पे लटके उल्टे बच्चे तोड़ रहे थे आम वो कच्चे। तो इस तरह से आप देखेंगे ये एक कविता के माध्यम से ये आपका कविता बन जाता है। आइए देखते हैं नेक्स्ट में दिया हुआ दो नंबर में, दो नंबर में देखना है कि ऊपर पढ़ी गई कविता के आधार पर दिए गए वाक्यों को पढ़कर सही और गलत का चिन्ह लगाइए। इस कविता को यदि आप पढ़ें तो पढ़ने के बाद क्या आपको दिखाई दे रहा, सही था या गलत था, क्या सही था क्या गलत था, उसको देखते हुए आपको यहाँ पर सही और गलत का चिन्ह लगाना है। तो ये देख रहे हैं आपके पास सही और गलत का चिन्ह दिखाई दे रहा है। इस तरह से आप अच्छी तरह से अध्ययन करके आप बनाएंगे। तो इस तरह से देखकर आप सही और गलत का निशान लगाएंगे। आइए उसके बाद देखते हैं तीन नंबर में लिखा हुआ है, यहाँ पर जो चित्र दिखाई दे रहा है यहाँ से आपको यहाँ पर ये नाव लेकर चूहा आया और चींटी और चूजे को बिठाया और इस तरह से कविता को आगे बढ़ा। तो पढ़ने के बाद कुछ बच जाता है, इसे आप कविता के माध्यम से इसे आगे बनाना है। इस तरह से देखिए आपको बना के दिए, आप दूसरा भी कुछ लिख सकते हैं जो कि इस कविता के माध्यम से दिखाई दे। यहाँ पर आप देख रहे हैं page number थर्टी का अध्ययन कर रहे हैं तो आप देख रहे हैं दिए गए चित्र के आधार पर एक संवाद लिखिए, ये आपस में क्या बातचीत कर रहे होंगे। तो ये देखिए तस्वीर को देखने से पता चलता है कि पशु पक्षी के बीच काफ़ी गहरा दोस्ती है और सभी आराम से वनभोज का आनंद ले रहे हैं। और यह तस्वीर हमें सीख भी देती है कि हमें आपस में मिलकर रहने चाहिए। इस तरह से आप लिख सकते हैं, चाहे दूसरा भी बनाकर इसमें लिख सकते हैं। अब यहाँ पर देखा जाए तो यहाँ देखिए एक आपको गतिविधि दी हुई है, इस गतिविधि के माध्यम से आपको लिखते हुए चलना है कि कैसे इस ऋतु को बनाया जाएगा। तो इस तरह से अच्छी तरह से देखकर इसे लिखने का प्रयास करेंगे। ये पेज तीस आपका कंप्लीट हो जाता है। और यहाँ पर page number में देख रहे हैं, page number थर्टी थ्री में देख रहे हैं, इसमें से क्या क्या दिखाई दे रहा है। तो आप देखें कुत्ता, बाल्टी, घड़ा, जो भी चीज़ चित्र में दिखाई दे रहा है आप इसे इस तरह से लिखेंगे। और यहाँ पर दिया, दिए गए शब्दों से नाम वाले शब्द पर घेरा लगाइए, तो इस तरह से देखकर घेरा लगा सकते हैं। और तीन में दिया हुआ है कि इस ऊपर ही ऊपर दिए गए शब्द चिन्हों को सारणी की जगह नाम चुनकर लिखिए। तो व्यक्ति लोग जो आए इसमें लिखेंगे, जगह और स्थान को लिखेंगे, जानवर और पक्षी को लिखेंगे, चीज़ें जो है इसमें से आप देख कर ही इसे पूरा करेंगे। आइए चलते हैं नेक्स्ट पेज पर। नेक्स्ट पेज में आप देख रहे हैं उचित संज्ञा शब्द चुनकर खाली स्थान भरिए। तो यहाँ पर देखिए फूल पर तितली बैठी है, तो चिड़िया नहीं बैठी है फूल पर, यहाँ तितली भरेंगे। और यहाँ पर किसान लिखेंगे, यहाँ जानवर लिखिए, यहाँ तोता लिखिए, यहाँ पौधा लिखिए। और ऐसे ही चार वस्तुओं का नाम लिखिए जो आप पार्क या बगीचे में देखते हैं, जानवर, पेड़, पौधा, पक्षी, इस तरह से इसको लिख सकते हैं।
और यहाँ पर दिया हुआ है निम्नलिखित वाक्यों में से संज्ञा शब्द को छांट कर लिखिए। तो जो भी वाक्य में संज्ञा है उतना ही आप यहाँ पर लिख सकते हैं, जो कि संज्ञा के नाम पर यहाँ लिखने के लिए कहा गया है। और चार नंबर में देखें तो यहाँ पर दिया नीचे दिए गए शब्दों से नाम वाले शब्द पर नाम वाले शब्द छान कर लिखिए, नाम वाला शब्द इसमें लिखिए और बिना नाम वाला इसमें लिखिए। इसी में से जो जो आपको समझ में आ रहा है इसको आप लिखते चलेंगे। ये page number आप देख रहे हैं थर्टी फोर कंप्लीट हो जाता है। ये देख रहे हैं page number आपका थर्टी फाइव है और रिक्त स्थानों की पूर्ति सर्वनाम शब्दों से करना है। तो यहाँ पर जो सर्वनाम दिया हुआ है इसको लेकर आप पूरा करना है, इसमें से चुन के भरना है, या मुझे, या कुछ, कौन, ये, कोई, ये लिखना है। और यहाँ पर देख रहे हैं ये शब्द किसके लिए आया था, ये मीनाक्षी के लिए आया लिखेंगे, ये मनीष के लिए शब्द आया तुम शब्द का प्रयोग, और बिल्ली के लिए ये आया है जो कि अंडरलाइन वह दिया है। और यहाँ पर उसके बाद देख रहे हैं दो नंबर में जंगल में मोर नाच रहा है, उसके पंख बहुत सुंदर है, किसके, मोर के पंख सुंदर हैं, ये लिखेंगे। अब यो नंबर में आप देख रहे हैं हाथी पर सब बच्चे सवार हुए और वह धीरे धीरे चलने लगे। उसके बाद देख रहे हैं आपके पास यो नंबर में है कि हाथी पर सब बच्चे सवार हुए और वह धीरे धीरे चलने लगा। कौन, तो हाथी चलने लगा, हाथी के लिए शब्द आया है अंडरलाइन वाला वह। तो इस तरह से आप देखिए अंडरलाइन किसके लिए है, तो हरप्रीत के लिए है। और ये देख रहे तीन क्वेश्चन में कहा रहा है कि नीचे लिखे शब्दों में से सर्वनाम शब्द छांट कर लिखिए। तो यहाँ पर जो भी सर्वनाम है इसको आपको लिखना है। और चार नंबर में आप देख रहे हैं दिए गए वाक्यों में उचित सर्वनाम शब्द भरकर वाक्य को पूरा करना है। तो यहाँ पर जो भी उचित है उसे लिखकर आप पूरा कर सकते हैं। यहाँ पर आप देख रहे हैं page number थर्टी सिक्स का अध्ययन कर रहे हैं तो रचना व्याकरण बोध से है कि क्या कारण नीचे दिए गए अनुच्छेद में से संज्ञा व सर्वनाम शब्द को छांट कर लिखिए। तो जो भी आपका यहाँ देख रहे हैं संज्ञा है लिखिए इसमें, सर्वनाम जो भी है इसमें लिखिए। तो इस कहानी को पढ़ते हुए आपको यहाँ पर पूरी तरह से लिखना है। आइए चलिए अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर दो में क्या कहा रहा है कि नीचे दिए गए शब्दों में से संज्ञा या सर्वनाम शब्दों को छांटकर सारणी में लिखिए। तो यहाँ जो भी आपको संज्ञा या संज्ञा इसमें लिखिए, सर्वनाम जो भी आए यहाँ आपका जो भी सर्वनाम है इस सर्वनाम शब्द को इसमें आपको लिखना है, यहाँ पर से चुन कर आपको लिखना है। और यहाँ तीन नंबर में देख रहे हैं आपके पास क्या है, दी गई कहानी पर आपको यहाँ पर सर्वनाम शब्द का प्रयोग करना जो कि अंडरलाइन में लिखा हुआ है। अंडरलाइन जहाँ जहाँ भी है वहाँ पर सर्वनाम शब्द को प्रयोग करेंगे और अच्छी तरह से आप लिखेंगे कि कहानी में क्या कहा जा रहा है, जो कि लोमड़ी को हटा देना है और यहाँ पर सर्वनाम शब्द का प्रयोग करना है। बार बार लोमड़ी जो लिखा हुआ है ये गलत लग रहा है, आज सुनने में अच्छा नहीं लग रहा है, तो इसको प्रयोग करेंगे सर्वनाम का यूज करके, जो आपके सामने में दिखाई दे रहा है। आइए चलिए देखते हैं page number थर्टी सेवन का अध्ययन करते हैं। Page number थर्टी सेवन में कहा जा रहा है दिए गए सर्वनाम शब्दों का उपयोग करते हुए वाक्यों को पूरा कीजिए। तो आप देख रहे हैं आपके पास पेज थर्टी सेवन का अध्ययन कर रहे हैं, दिए गए सर्वनाम शब्दों का उपयोग करते हुए वाक्यों को पूरा कीजिए। तो आप क्या करेंगे, उसका, तुमने, वह, उसको, हम। तो बकरी जंगल में जा रही थी, रास्ते में उसको एक भेड़िया मिला, तो यहाँ क्या भरेंगे, उसको भरेंगे। और यहाँ पर देखें कि मोहन ने सोहन से पूछा कि तुमने रोहन को क्या दिया, तो इस तरह शब्द को यहाँ भरना है, कौन सा शब्द उचित होगा, तो सर्वनाम शब्द को यहाँ भरना है।
आइए उसके बाद देख रहे हैं पाँच नंबर में कह रहा है कि पूर्ण विराम प्रश्नवाचक विराम चिन्ह का प्रयोग करेंगे। क्या करेंगे? पूर्ण विराम या प्रश्नवाचक चिन्ह का प्रयोग करेंगे और वाक्य को लिखना है। तो देखिए आपके सामने में लिख के दिए हैं, आप दूसरा भी लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, या इसी पर बनाकर आप लिख सकते हैं। आइए छः नंबर क्वेश्चन को देखते हैं। दिए गए अनुच्छेद में उपयुक्त विराम चिन्ह, ये आपका है पूर्ण विराम, ये आपका है प्रश्नवाचक। तो लगाइए इस सब में, ये जो कहानी जो लिखा हुआ है, यहाँ पर कुछ सेंटेंस लिखा है, इसमें से आपको पूर्ण विराम या प्रश्नवाचक लिखना है जो आपके सामने में दिखाई दे रहा है। इस तरह से लिखने का प्रयास करेंगे। ये page number बच्चों आपका 37 कंप्लीट हो जाता है। वीडियो अगर काफ़ी अच्छा लग रहा है तो लाइक करते चलिए, दोस्तों को भी शेयर कर सकते हैं। उसके बाद देख रहे हैं page number 38 का अध्ययन कर रहे हैं। तो इसमें कह रहा है कविता में आए संयुक्त अक्षर शब्द को लिखिए। जो जो इस कविता में आप पढ़ रहे हैं संयुक्त अक्षर है उसको यहाँ पर लिखना है। तो आपको दिखा रहे हैं, इस तरह से आप लिखेंगे। और अगर आपको समझ में आ रहा है कोई संयुक्त वर्ड है तो उसको आप लिख सकते हैं। आइए चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर दो पर अध्ययन करते हैं कि नीचे दिए गए शब्दों में से उचित शब्द चुनकर वाक्य को पूरा कीजिए। तो बिल्ली क्या करता है? मियाँव मियाँव बोलती है, तो इसको लिखेंगे। यहाँ पर जो भी शब्द है इसको लिखना है, पूरा करना है। और तीन नंबर में देख रहे हैं बच्चों, निम्न शब्दों का प्रयोग कर एक एक वाक्य बनाइए। तो परिश्रम से वाक्य बनाना है, परिश्रम से सफलता मिलती है। पक्षी कागज का पक्षी बिठाओ। तो आप दूसरा भी वाक्य बना सकते हैं, ये नहीं कि यही बनाएंगे, आपको बता रहे हैं इस तरह से इसको बनाया जाता है। तो उम्मीद है आपको अच्छी तरह समझ में आ गया होगा। आइए चलिए देखते हैं page number थर्टी नाइन का अध्ययन कर रहे हैं। तो इसमें आप देख रहे हैं वर्णों को जोड़कर नए शब्द बनाइए। तो वर्ण को जोड़े और शब्द बनाइए, तो इस तरह से आप देखेंगे, बहुत ही अच्छी तरह से बता रहे हैं आपको, देखिए। और दो नंबर में देख रहे हैं दोस्त के लिए दूसरा उपयुक्त मित्र क्या होगा, मित्र शब्द होता है। आँख के लिए दूसरा शब्द क्या, नेत्र होता है। यहाँ पर भी आपका पजल दिया हुआ, इससे आप यहाँ पर लिखेंगे। अब उसके बाद तीन नंबर में दिया है कि ध्यान से देखिए, समझिए, पढ़िए और लिखिए। यानी जो भी शब्द यहाँ दिखाई दे रहा है इसी को पढ़ना है और लिखना है, इसी को पढ़ना है और पुनः इसको लिखना है, इसी को पढ़ना है और इसी को लिखना है, यही इसमें कहा जा रहा है। तो आप इसको लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। अब एक से एक सौ तक ऐसे शब्दों को लिखिए जिनमें तो तर आते हैं, उसको आपको लिखना है। ये तो आप अच्छी तरह जान रहे हैं, इसे लिख लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। उम्मीद है आज का वीडियो आपका क्लास आज के लिए काफ़ी यूजफुल रहा होगा। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर सकते हैं और bell icon की नोटिफिकेशन को ऑन कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thank you for watching my video.